सभी दर्शकों को जोहार, स्वागत है VANCHIT AWAAZ में। आज चर्चा कर रहे हैं उच्च जातियों के लिए आयोग और बिहार की राजनीति। आज यहाँ उपस्थित है VANCHIT AWAAZ में बिहार से खास माननीय डॉक्टर मृत्युंजय कुमार यादव और परमेश्वर पासवान जी, आपका स्वागत है। तो यादव जी, सवाल ये है, अभी अभी खबर मिली है कि नीतीश कुमार सरकार ने जो इसके पहले सवर्ण आयोग गठित किया था, उसकी रिपोर्ट अप्रैल महीने के अंत तक आ गई थी और कई सारे आंकड़ों के तथ्य भी और खुलासे भी जाहिर हुए थे, मगर सरकार ने अभी यह आयोग भंग कर दिया है और नया आयोग गठित किया है तीन सदस्यों का द्वारा, ऐसा अभी सरकार के द्वारा जानकारी मिली है। मगर सवाल यह है कि लगभग पंद्रह करोड़ रुपए खर्च करने के बाद, रिपोर्ट आने के बाद, ये जो सवर्ण आयोग है इसको एकाएक भंग करने का क्या मतलब है?
देखिए, मैं बताता हूँ आपको, ये स्वर्ण आयोग जो है 2011 में नीतीश सरकार के माध्यम से डी के त्रिवेदी इसके अध्यक्ष हुआ करते थे। उनको ये निर्देश दिया गया था कि तीन महीने के अंदर पूरा रिपोर्ट जो है सबमिट करके हमको दिया जाए। जब ये रिपोर्ट सबमिट हो गया है और हम लोग भारत मुक्ति मोर्चा के माध्यम से बिहार के अंदर जन जागृति और आंदोलन और धरना प्रदर्शन देने का काम किए, इस वजह से नीतीश कुमार जी बिहार के जो बहुजन समाज के लोग हैं उनको डाइवर्ट करना चाहते हैं इस मुद्दे से। इसके बावजूद भी <clears throat> नीतीश कुमार जी, जी इसी को आधार मान करके जो नए आयोग का जो गठन किए हैं, उच्च जातियों के विकास के लिए राज्य आयोग का जो गठन किए हैं, उसके आधार पे ही कार्य रूप को जो है वो पुनः जो है अमल में लाने का काम करेंगे। तो मैं समझता हूँ कि नीतीश कुमार जी ऐसा करके बिहार के जनताओं को, वो मेरे आंदोलन का प्रभाव है, मैंने आंदोलन जो बिहार के अंदर किए उसका प्रभाव है कि वो बिहार के बहुजन समाज जो पचासी परसेंट बहुजन समाज है उनको डाइवर्ट करना चाहते हैं और उनको ये प्रदर्शित करना चाहते हैं कि वो एक और तो ये प्रदर्शित करना चाहते हैं कि मैंने ये स्वर्ण आयोग को रद्द कर दिया, ये मैसेज देना चाहते हैं बिहार के जनता। लेकिन बिहार की जनता इतना बेवकूफ़ नहीं रह गई है और वो अगर ये चाहते हैं कि जनता मूर्ख है तो आप नीतीश कुमार को ये सोचना चाहिए कि जनता वहाँ का मूर्ख नहीं है, वह स्वतः इस कार्य प्रणाली से मूर्ख साबित हो रहे हैं और आने वाले समय में हम लोग कटघरे में खड़ा करेंगे। और चूंकि कार्य प्रणाली एक ही है, नाम बदल देने से ए, किसी भी समस्या का ए, समापन नहीं हो जाता है, मैं पुनः जो है उनको छोड़ने वाला नहीं हूँ इस मुद्दे पर। पुनः जो है धरना प्रदर्शन और विधानसभा घेरने का कार्यक्रम हम लोग यहाँ से जाने के बाद, इस कार्यक्रम के समाप्ति के बाद हम लोग निश्चित रूप से चलाएंगे बिहार के अंदर।
सवर्ण आयोग को विरोध करने के लिए कोई राजनीतिक दल बिहार में नहीं दिखाई देता है। आपका भारत मुक्ति मोर्चा इसको विरोध करता है, मगर कोई राजनीतिक दल है इसको विरोध करने वाला?
देखिए, मैं बताता हूँ, हम लोगों के विचारों से मिलता जुलता एक पार्टी बिहार के अंदर आई है जिसका नाम है बहुजन मुक्ति पार्टी। उसके माध्यम से 26 सितंबर को गांधी मैदान में जो रैला हुआ था उसमें पूरे जोर तरीके से स्वर्ण आयोग के विरोध में जो है कार्यक्रम चला था। उस रैली में ये सवाल खड़ा किया गया था। इस वजह से भी नीतीश कुमार जी जो है डर चुके हैं, हमको ऐसा प्रतीत होता है। क्योंकि
चलो आते हैं हम पासवान जी की ओर। पासवान जी, सवर्ण आयोग बनाकर अभी मुकर जाना मतलब उन्होंने रद्द किया, भंग किया, और अभी नया उच्च जाति का आयोग, ये उसको नाम अभी तक घोषित नहीं किया, मगर अगड़ी जातियों का आयोग ऐसा घोषित किया है।
जी।
तो सवाल ये है कि उच्च जातियों का आयोग बनाना संवैधानिक धारा के तहत कितना अनुचित है?
देखिए, जब से भारत में संविधान लागू हुआ तो संविधान निर्माताओं ने देखा कि भारत देश के बहुसंख्यक लोगों को हजारों साल से उनके मूलभूत सुविधाओं से वंचित रखा गया है। इनको शिक्षा के अधिकार से वंचित रखा गया, सामाजिक स्तर पर इनको नीचे गिराया गया, धन संपत्ति रखने के अधिकार से वंचित रखा गया। तो ऐसे लोगों के लिए संविधान ने प्रावधान किया कि जो शैक्षणिक रूप से, सामाजिक रूप से पिछड़े रह गए हैं, उनके लिए विशेष व्यवस्था की जानी चाहिए। अब ये सवर्ण आयोग के माध्यम से बिहार सरकार जो व्यवस्था कर रही है, कहीं भी संविधान में ऐसा प्रावधान नहीं है कि आर्थिक रूप से पिछड़े हुए लोगों के लिए भी कोई संवैधानिक व्यवस्था होनी चाहिए, क्योंकि
इसका मतलब है कि आर्थिक आधार पर रिजर्वेशन की पॉलिसी नहीं है।
ये नहीं, बिल्कुल नहीं, संविधान में आर्थिक आधार पर रिजर्वेशन की कोई पॉलिसी नहीं है।
क्या क्राइटेरिया है संविधान में?
इसके लिए है जो सामाजिक रूप से पिछड़े हुए हैं, जो धार्मिक रूप से पिछड़े हुए हैं और जो शैक्षणिक रूप से पिछड़े हुए हैं, हैं उनके लिए है। आर्थिक रूप से पिछड़ापन का कहीं कोई जिक्र नहीं है, क्योंकि आरक्षण का मुद्दा जो है गरीबी मिटाने का नहीं है। शासन प्रशासन में या और भी जो तमाम विकास के क्षेत्र हैं उनमें भारत के सभी लोगों का उचित प्रतिनिधित्व होना चाहिए। अब आप देखिए, जिनके लिए ये आयोग का गठन किया गया है, आज से नहीं हजारों साल से पूरे देश के शासन सत्ता पर इनका ही वर्चस्व है, चाहे वह मुगल शासन काल रहा हो या अंग्रेजों का शासन काल रहा हो, जितने भी राजा महाराजा जमींदार यही हुआ करते थे, उनके कर्ता धर्ता यही हुआ करते थे। आज भी देश के अंदर देख रहे हैं आप कि आमदनी का सबसे बड़ा स्रोत धार्मिक संस्थान है और वो सब के सब इनके ही अधिकार में है। उसके बाद भी ये कहते हैं कि इसमें लोग गरीब हैं, तो अगर गरीबी का कारण है तो उसके कारण ये खुद है, इनका हक किसी दूसरे ने नहीं खाया है। तो मैं कहता हूँ कि ये जो बिहार में खेल खेला जा रहा है बार बार आयोग गठन करने का, एक बार गठन किया, पंद्रह करोड़ रुपया खर्च कर दिया, फिर गठन कर रहे हैं, पता नहीं तीन साल का समय है, इसमें पचास करोड़ रुपये खर्च करेंगे। अगर यही पैसा बिहार के गरीब जनता बहुजन समाज के विकास पर खर्च किया होता तो कुछ बदलाव नजर आता।
यादव जी जैसे कि पहला जो आयोग है सवर्ण आयोग, इसके अनुसार जो आंकड़े सामने आए उसके अनुसार डेढ़ लाख रुपए से कम जिनका वार्षिक आय है ऐसे सवर्णों को कमज़ोर मानकर उसको पॉलिसी के तहत कुछ देने का प्रावधान किया था।
जी,
अब ये कहाँ तक ठीक है?
देखिए खरात जी, मैं एक बात आपको बताना चाहता हूँ। इस देश में दोयम दर्जे का रेगुलेशन है। एक तरफ है राज्य सरकार है, पूर्व में जो स्वर्ण आयोग गठित की थी उसके माध्यम से ये बताना चाह रहा है कि साढ़े बारह हजार से पंद्रह हजार के बीच जो कमाने वाले व्यक्ति है, अर्थात जो प्रतिदिन चार सौ चौदह रुपया तैंतीस पैसे कमाने वाले लोग हैं, वो गरीब के दायरे में आते हैं। जबकि दूसरे तरफ <clears throat> Arjun Sen Gupta committee का जो रिपोर्ट है, इस देश में तिरासी करोड़ जनता ऐसे हैं जिनका इनकम छः रुपया प्रतिदिन और मैक्सिमम बीस रुपया प्रतिदिन। इसका दूसरा अर्थ ये होता है कि एक सौ अस्सी रुपया के मंथली मिनिमम और मैक्सिमम छः सौ छः सौ रुपये का जो छः सौ रुपये का जो मंथली कमाते हैं तिरासी करोड़, वो लोग गरीब हैं। तीसरा तथ्य है कि सेंट्रल सरकार, केंद्र सरकार ये कहती है कि बत्तीस रुपया यानी नौ नौ सौ साठ रुपया कमाने वाले व्यक्ति जो है वो निर्धन नहीं है, वो धन धनाढ्य के सूची में आते हैं, उनको गरीबी रेखा से नीचे नहीं रखा नहीं रखा गया है। तो हमको ये बात समझ में नहीं आता है कि नीतीश कुमार का जो ये स्वर्ण आयोग जो अभी ए, उसका <clears throat> पूर्ण रूप से उसको डाइवर्ट करने के लिए ऊंची जातियों के विकास के लिए राज्य आयोग गठन जो किया गया है वो ये बताता है कि साढ़े बारह हजार से पंद्रह हजार कमाने वाले स्वर्ण गरीब है। तो ये बात हमारे गले नहीं उतरता, बड़ा अजीब सा ये सवाल है। इसका मतलब है कि ये जो है बहुजन, देश के जो बहुजन समाज के जो जनता है उनको ये गुमराह करने का काम कर रहे हैं। एक तरफ सेंट्रल गवर्नमेंट बत्तीस रुपये वाले को गरीब नहीं मानती है, दूसरी तरफ जो है नीति सरकार, बिहार की जो नीति सरकार है वो ऑलरेडी से साढ़े बारह हजार से पंद्रह हजार कमाने वाले को गरीब साबित करते हैं। इसका मतलब है कि ये देश के समस्त लोगों को गुमराह करने का प्रयास कर रहे हैं और नीतीश सरकार ये चाह रहे हैं कि जो 100 प्रतिशत धनाढ्य स्वर्ण है उनको बोनस के तौर पे और पैसे की आवश्यकता है। क्या मैं मानता हूँ कि मेरे समाज के लोगों को पैसे की आवश्यकता नहीं है? क्या जो जर्जर जीवन को व्यतीत कर रहे हैं?
हम लेते हैं अब यादव जी, अब लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, चर्चा को जारी रखेंगे वंचित आवाज़ में। स्वागत है आपका VANCHIT AWAAZ में। फिर से चर्चा को जारी रखते हैं। अगड़ी जातियों के लिए नए आयोग की स्थापना को लेकर हम चर्चा कर रहे थे। पासवान जी, चर्चा का ये भी मुद्दा है कि नीतीश और लालू ऊंचे जातियों का तुष्टिकरण कर रहे हैं और दूसरी तरफ बिहार में जाति उत्पीड़न की मात्रा भी जाता है। क्या स्थिति है बिहार की?
देखिए सर, जब बिहार में माननीय लालू प्रसाद जी की सत्ता चल रही थी, शासन में थे, उस समय शंकर बिघा गांव में उन्नीस सौ निन्यानवे में 24 अनुसूचित जाति के लोगों की हत्या कर दी गई। और कुछ समय पहले लक्ष्मणपुर बाथे गांव में 80 महिलाओं के साथ सामूहिक बलात्कार किए गए और इसी दरमियान अंठावन अनुसूचित जाति के लोगों की निर्मम हत्या कर दी गई। और ये सारे घटनाएं सवर्ण जाति के द्वारा संपोषित रणवीर सेना के द्वारा की गई। इसमें जो भी लोग मुजरिम बनाए गए वो सब के सब अदालत से बरी कर दिए गए। अब ये लालू प्रसाद जी और नीतीश कुमार जी इसके बारे में कुछ नहीं बोल रहे हैं, बल्कि और उन्हीं के विकास की बातें अलापते हैं। इससे साफ जाहिर होता है कि इनके द्वारा जो जातीय उत्पीड़न किया जा रहा है दलित वर्ग के ऊपर, बहुजन समाज के ऊपर, उनका परोक्ष रूप से इनका भी समर्थन है। अगर ऐसा नहीं होता तो इसके खिलाफ में ये ताकतवर है, इनके पास शासन का, सत्ता का अधिकार है, आवाज़ उठा सकते थे, दुनिया जानती, देश जानता और इसके खिलाफ में एक्शन होता। लेकिन
मगर उनके ऊपर ये भी आरोप लगाया जा रहा है कि वो तुष्टिकरण कर रहे हैं अगड़ी जातियों का, और वोट तो मांगते हैं पिछड़ी जातियों का, पिछड़ी जातियों से ज़्यादातर आरोप हो रहा है, ये क्यों कर रहे हैं?
हाँ, ये ऐसा इसलिए कर रहे हैं, जो तुष्टिकरण का सवाल है, ऐसा इसलिए कर रहे हैं कि शासन सत्ता पर लोकतांत्रिक व्यवस्था में जो शासन का स्तंभ है, न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका और प्रचार माध्यम, इन सारे स्थानों पर इनका कब्जा है। और नीतीश कुमार जी शासन में हैं, लालू प्रसाद यादव जी बहुत लंबे समय तक शासन में रह गए। अब इनके जो कारगुजारियां हैं और इन्होंने समय समय पर कभी जो इनके खिलाफ में कुछ आवाज़ें उठाई, जिसके वजह से सीबीआई का डंडा दिखा करके लालू जी का मुंह बंद किया गया और अभी अदालत में उनके खिलाफ में केस चल रहा है। तो इनको डर है कि कहीं अगर हम अपने समाज की बात उठाते हैं, ये जो कर रहे हैं इसके खिलाफ हम आवाज़ उठाते हैं, तो फिर अपने सीबीआई का प्रयोग करके हमको पुनः जलील न किया जाए।
यादव जी, आप नीतीश और लालू जी के और मांझी जी के रवैये पर बात कर रहे हैं, मगर कांग्रेस और भाजपा ये अगड़ी जातियों के संदर्भ में कहो या पिछला जो आयोग सवर्ण आयोग है, इसके बारे में उन लोगों की क्या भूमिका है और आप लोग उनके बारे में क्या राय रखते हैं?
जी। देखिए, मेरा कहना है कि नीतीश कुमार जी को कुछ स्वर्ण के, कुछ सवर्ण जाति के जो कदावर लीडर हैं बिहार के अंदर, जो उन्हीं की पार्टी के हैं, उनको हाईजैक कर लिया है और उनको ये इंडिकेशन समय समय पर देते रहते हैं कि नीतीश कुमार जी, अगर आप बिहार के सीएम बना रहना चाहते हो तो निश्चित तौर से अगर आप अपने समाज की बात को उठाते हो तो समझ जाओ जो हमारे अंदर जो आपका राज छुपा हुआ है, अगर ये राज हम जनता के बीच
नहीं, ये बात हो गई उनके पक्ष के अंदर की।
हाँ हाँ।
कांग्रेस और बीजेपी की क्या है भूमिका है?
देखिए, कांग्रेस और बीजेपी, देखिए ये तो ये दोनों आदमी क्षेत्रीय पार्टी है, क्षेत्रीय दल है, ये नेशनल लेवल पर कोई भी सरकार नहीं बना सकते हैं। एक जो है जीतन राम मांझी निश्चित रूप से अभी बीजेपी को मजबूत करने में लगे हुए हैं, उनके पिछलग्गू पार्टी है और जो पिछलग्गू होता है वो स्वयं का निर्णयधारी नहीं होता है, उसका निर्णय जो है सत्ता पक्ष लेता है। तो आज के जो बीजेपी की सरकार है वो उनका निर्णय ले रहा है और वहाँ वो गुलाम बैठे हुए हैं। जहाँ तक लालू जी और नीतीश कुमार की बात है तो ये <clears throat> अभी कुछ दिन इससे पहले नीतीश जी भी बीजेपी के साथ थे और एनडीए गठबंधन को मजबूत कर रहे थे, लेकिन आज यही नीतीश कुमार जी और लालू जी कांग्रेस गठबंधन को मजबूत कर रहे हैं, जो बरसों से इस देश के शासक वर्ग हैं।
पासवान जी, जीतन राम मांझी ने अगड़ी जातियों के खिलाफ कई सारे बयान दिए थे और मीडिया में खास करके चर्चा भी हुई थी और खास करके डीएनए के मुद्दे को भी उछाला था।
जी।
तो जीतन राम मांझी अभी उन्हीं अगड़ी जातियों के साइड कैसे झुक गए?
देखिए, मांझी जी का जो राजनीतिक जीवन शुरू हुआ है, जितने बार उन्होंने चुनाव लड़ा, हमेशा पार्टी बदल बदल करके उन्होंने काम किया है।
हाँ, चर्चा को चर्चा को हम चर्चा को हम जारी रखते हैं, लेते एक छोटा सा ब्रेक।
मान्य मांझी जी के पीछे जी।
ब्रेक के बाद फिर से अगड़े जातियों की चर्चा जारी रखेंगे।
फिर से स्वागत है आपका VANCHIT AWAAZ में। हम चर्चा कर रहे थे बिहार की राजनीति और अगड़े जातियों के लिए अलग-अलग आयोग की सिफारिशें। हमारे साथ जुड़े हैं नरेश कुमार सैनी, ये बिहार से है और यह राष्ट्रीय मूल निवासी मछुआरा संघ के प्रदेश अध्यक्ष हैं और अति पिछड़ा वर्ग के उपाध्यक्ष भी है। आपका स्वागत है सैनी जी। सैनी जी, ये सवाल ये है कि अगड़े जातियों की सरकार को चिंता है, मगर इसके पहले दलित महादलित आयोग और मछुआरा आयोग बनाया था। इसके बारे में आप जरा बात बताइए कि क्या हुआ आगे।
अभी जो नीतीश जी के सरकार में महादलित आयोग बनाया गया, मछुआरा आयोग बनाया गया, इससे इस समाज के वर्ग को कोई लाभ नहीं हो रहा है। अभी फिलहाल जो है कि मछुआरा आयोग का रिपोर्ट आया जिसमें बताया गया कि पंचानवे से नब्बे प्रतिशत जो मछुआरा वर्ग है वो भूमिहीन है। और अभी नीतीश जी के सरकार में अभी एक एकड़ से ऊपर के तालाब के निर्माण पर फिफ्टी परसेंट सब्सिडी दिया जा रहा है। आखिर ये किनको दिया जा रहा है? जब मछुआरा वर्ग भूमि, इनके पास भूमि ही नहीं है तो आप, आप किनको दे रहे हैं ये सब्सिडी का लाभ? दूसरा नंबर है कि अभी जो स्वर्ण आयोग बनाया गया है, जो अब इसका नाम अभी तत्काल परिवर्तन कर दिया गया राज्य आयोग, तो उनका मकसद सिर्फ जो है कि गरीबी के नाम पर जो है ये पिछड़े वर्ग के जो योजनाएं हैं गरीबी के नाम पर स्वर्णों को देने का प्लानिंग है।
यादव जी, सवर्ण आयोग में ये तथ्य भी सामने आया था कि कायस्थों की स्थिति बहुत दयनीय है।
जी।
अभी नया आयोग में कायस्थों के बारे में क्या रवैया लेने वाले कुछ जानकारी नहीं है, मगर कायस्थों की स्थिति दयनीय होने की क्या वजह है?
देखिए, कायस्थों की जो ये दयनीय स्थिति होने में अहम भूमिका शासक जाति के लोगों का है। जब जब आवश्यकता पड़ा शासक जातियों को, आज कायस्थ समाज का दयनीय स्थिति है और बहुत बुरा हाल है, इसके लिए दोषी का सारा से ब्राह्मण समाज को जाता है, अति पिछड़ा, पिछड़ा वर्ग, एस सी एस टी और माइनॉरिटीज के लोगों पर नहीं जाता है, क्योंकि माइनॉरिटीज और एस सी एस टी और ओबीसी के जो लोग हैं आज़ादी के बाद कभी भी शासक वर्ग नहीं बने हैं। और
सैनी, सैनी जी, आ, बिहार की आर्थिक स्थिति को अगर देखा जाए, मापा जाए, तो बिहार से सबसे ज़्यादा अन्य प्रांतों में माइग्रेशन या विस्थापन करने वाले लोग ज़्यादा हैं।
तो ये इसकी तुलना अब सब ये जो अगड़े जातियों के लिए जो आयोग बना है, इसको कैसे देखेंगे?
अभी जो <clears throat> आयोग जो बनाया गया है उन जातियों के लिए, अभी वर्तमान परिस्थिति में देखा जाए तो बिहार में जो 35 परसेंट पिछड़ा वर्ग है, जो किसान जातियाँ नहीं है, ये शिल्पकार जातियाँ हैं, एमबीसी वर्ग जो है, ये इनके पास भूमि नहीं है, इनका जो छोटा मोटा कारोबार लघु उद्योग होता था, ये इनका रोजगार आज के डेट में समाप्त हो चुका है।
एमबीसी वर्ग जिसको
अब ये दूसरे दूसरे प्रदेशों में जाकर रोजगार तलाश रहे हैं, भटक रहे हैं। आज जो ऊंची जाति के लोग कहीं भी मंदिर चाहे रोड पर भीख मांगते नजर नहीं आते हैं, ये सारे के सारे पिछड़े वर्ग के, अति पिछड़े वर्ग के लोग नजर आते हैं। तो आर्थिक स्थिति तो इनका बुरा हाल है। और दूसरा नंबर जो है, आज शासन प्रशासन में देखा जाए तो न्यायपालिका, कार्यपालिका, विधायिका, मीडिया में इन्हीं का कब्जा है। पचहत्तर परसेंट भूमि पर इनका ही कब्जा है, सारे व्यवसाय पर सत्तर परसेंट इन्हीं का कब्जा है। इसके बावजूद ये कहते हैं कि हम गरीब है, ये मानने वाली बात नहीं है। ये सब झूठ के आंकड़ा के आधार पर जो है इस तरह का खेल हो रहा है।
लालू और नीतीश जी क्रीमीलेयर के मुद्दे पर अब मुद्दा क्यों नहीं बनाते?
देखिए, इसमें मेरा मानना है, मैं पहले भी आपको बताया कि नीतीश जी को कुछ लोगों ने, स्वर्ण जो नेता है बिहार के अंदर, वो ऑलरेडी हाईजेक कर, कर चुके हैं। उनके वो जो इशारा देंगे वही इनको करना होगा। उस डर से इस समाज का कोई भी मुद्दा होता है वो नीतीश कुमार नहीं उठाते, जबकि ये पचासी परसेंट जनताओं के वोट बैंक के आधार पे ही नीतीश कुमार दो दो बार सीएम बने हैं और उन्हीं के मुद्दों को ये उठाने का काम नहीं करते। इनको ये भय है कि अगर हम अपने समाज के लोगों को, दूसरी तरफ वो जो भी शासक वर्ग के जो बड़े लीडरान हैं उनको लालू यादव कहते हैं कि मैं बोलता हूँ, मेरे को बोलने दो, क्योंकि मैं अगर नहीं बोलूँगा तो मेरे समाज के लोग वोट नहीं देंगे और मैं आपका मदद नहीं, थोक भाग भाग में जो है मेरा वोट है वो आपको मैं दे नहीं सकता हूँ, इसलिए आप हमको बोलने दो, लेकिन हम अमल आप भी नहीं करना और मैं भी अमल करने वाला नहीं हूँ, ऐसा हम अपने आप को मानते हैं। और वो जो है न्यायपालिका और सीबीआई के डर से इस, इस वंचित समाज के आवाज़ को उठाने में कतराते रहते हैं और आने वाले समय में उठा उठाएंगे भी नहीं, उनका राजनीतिक करियर समाप्त हो चुका है।
सैनी जी, जिस तरह से पिछड़े वर्ग के नेता उच्च जातियों का तुष्टिकरण करते हैं, उसी तरह बिहार के साथ साथ उत्तर प्रदेश की भी स्थिति वैसी है। वहाँ पर मायावती जी और मुलायम सिंह, ये दोनों भी उच्च जातियों का तुष्टिकरण करते हैं। क्या वजह है बिहार के पिछड़े वर्ग के नेता पिछड़ों की बात करने की बजाय अगड़े जातियों की बात करते हैं?
ये पिछड़े वर्ग के आवाज़ नहीं उठाते हैं। अगर ये पिछड़े वर्ग के आवाज़ उठाते हैं तो पिछड़ा वर्ग का मनोबल बढ़ता, उनका जो आज उन पर जो अत्याचार शोषण हो रहा है नहीं होता। कारण है कि इनको जो पार्टी चला रहे हैं, पार्टी चलाने के लिए जो मीडिया और मनी का सहयोग चाहिए वे उन्हीं लोगों से लेते हैं। और वो उनका मजबूरी है, सीबीआई का डर है, पैसा फाइनेंस का बात है, इस बहुत सारी कारण है जो मजबूर है उन उनकी बात उठाने के लिए और हमारी बात नहीं उठाने के लिए यही एक कारण भी है।
या हमारे पास कई सारे मुद्दे हैं, मगर समय के अभाव से सारे मुद्दे को हम नहीं ले पा सकते। मगर यादव जी, अंतिम सवाल है, आप संक्षिप्त में उसका जवाब दे। भारत मुक्ति मोर्चा का अभी क्या स्टैंड रहेगा ये नया आयोग के, आयोग को लेकर, और उसके लिए भावी आपकी रणनीति क्या रहेगी?
देखिए खैरात जी, <clears throat> मैं आपको स्पष्ट तौर पे स्पष्ट कर देना चाहता हूँ कि मैं आने वाले समय में अगर ये नीतीश कुमार पूर्णतः रद्द नहीं करते हैं और इस निर्णय को वापस नहीं लेते हैं तो मैं राज्यव्यापी आंदोलन चलाऊंगा और आने वाले समय में बिहार विधानसभा को घेराव करने का काम करूंगा। हर सड़क चौराहे और रोड को हम लोग जाम कर देंगे। अंतोगत्वा इनको इस आयोग को, आयोग का जो बेसिकली आधार है उसको निरस्त करना होगा, आयोग को समापन करना होगा, तभी जाकर के हम दम लेंगे, अन्यथा मरते दम तक इसके विरुद्ध में हम लोग लड़ते रहेंगे। क्योंकि पचासी परसेंट जनता बिहार की आज भुखमरी का शिकार है, जिसका शैक्षणिक स्थिति सही नहीं है, आर्थिक स्थिति सही नहीं है, उनके लिए आयोग तो बना लेकिन उस पर कोई अमल नहीं नीतीश कुमार किए। और ये जो 25 परसेंट जो अग्री जाति के लोग हैं, इससे ये बात साबित होता है कि 75 परसेंट अग्री जाति जो संपन्न है उसके लिए नीतीश कुमार आयोग का गठन करते हैं और हमारे पचासी परसेंट में पचासी परसेंट जनसंख्या का 90 परसेंट जो लोग हैं गरीबी, भुखमरी और अशिक्षा का शिकार है, उनके लिए आयोग तो है लेकिन कोई अमल नहीं है। मैं इनको छोड़ने वाला नहीं हूँ। रोड से विधानसभा तक हम आंदोलन जारी रखेंगे और इसके लिए हमारे समाज को और हमको सदाहत भी देना पड़ा तो मैं देने के लिए ऑलरेडी तैयार हूं और मैं समर्पित हूं।
यह थी बिहार की राजनीति और वहाँ के आयोग को लेकर हो रही चर्चा। अगले हफ्ते आएंगे नए विषय को लेकर। VANCHIT AWAAZ को बंद नहीं होने देंगे, इस चर्चा को जारी रखेंगे। जय ज्योति, जय भीम, जय भारत।